को सुल्फ सिर्फ government of India कर सकता है हम भी हिंदुस्तान के नागरिक है आप हमें आसवाशन हमको guarantee दीजिए कि आप हमारे लिए क्या कर सकते हैं हमारा डिमांड गेटर तीप्रलायन का है अंडर आर्टिकल 2 और 3 और हम इस डिमांड में government of India से बात करना चाहते हैं हमें बात नहीं क कि किसको कितना मंतरी का post चाहिए किसको मिले चाहिए किसको क्या seat alliance चाहिए हमें अपने लोगों के बारे बात करना है हमको अपने व्यक्तिकत के बारे हमको क्या मिल रहा है वो उसके बारे नहीं करना है हमें government of India से एक constitutional solution चाहिए यह हमारा दिली अभियान है और इसमें हमने पूरा train book किया है बारा सो लोग नवेंबर के first week के बाद हम लोग सब जा रहे हैं मैं भी जाओंगा और मैं भी जनतर मंतर में आपके साथ बैट कर मैं भी आंदोलन करूँगा शायद पहला बार है कि royal family का कोई भी member जनतर मंतर में खुद बैट कर greater tipra land के बारे demand कर रहा है बह इसके बाद मैं भुभाग रहा हूँ तो ये मैं कभी नहीं भूलूँगा और ये दूसरे लोगों को भी नहीं भूलना चाहिए दूसरा बात है कि मैंने देखा है कि आजकल बहुत problem चल रहा है बांगलादेश में पूजा के time हमारे minorities जो वहां में हैं उनके उपर attack हुआ है बहुत दुख लगता है बहुत खराब लगता है क्योंकि कहीं में भी आप minority को target करने से मतलब कि किसी को क्या मिलता है violence से किसी को क्या मिलता है तो जहां में मंदिर को जलाया गया पूजा पंडाल को तोड़ा गया minorities को मारा गया हिंदू लोगों को वहां में मारा गया ये गल इसको हमको बदला लेना चाहिए मौलवी को मार कर। इमान है, इज़त है और उस इज़त से मुझे शक्ती भी मिलता है। आपका प्यार, आपका आशिर्वाद मुझे बहुत ताकत भी देता है और शक्ती भी देता है। और जब हम लोग एक दूसरे से लड़ते हैं, तो मुझे खराब भी बहुत लगता है, क्योंकि मैं politics में दिल से नहीं आया हूँ, मैं आया हूँ क्योंकि मुझे अपने तीपरासा लोगों के लिए एक constitutional solution चाहिए, और ये constitutional solution मैं अगर अपने स्वार्थ से देखा मैंने, MLA बन के या MP बन के, तो मुझे मिलेगा, लेकिन मेरे तीपरासा लोगों को कुछ नहीं मिलेगा, इसी के लिए मैं जमीन में आया हूँ, और जिस दिन हमारा constitutional fight जो है, वो हमें मिल जाता है, उसके बाद मुझे कोई राजनीती नहीं करना है, मैं college खोलना चाहता हूँ, hospital खोलना च जाता हूँ, politics, politicians को करने दीजिये, मैं अपने लोगों के लिए एक बार, एक होकर, थांसा होकर, ग्रीटर ती प्रयान के लिए fight करना चाहता हूँ, एक, दो, तीन चीज और था, जो मैं आपको update देना चाह रहा था, सबसे पहले, दिली अभ्यान, दिली अभ्यान हमारा इसी के लिए हमने ये दिली अभ्यान को first week of November के बाद हमने ready रखा है, train भी पूरा book हो गया है, हम लोग 1200 लोग दिली जा रहे हैं November को, first week के बाद, कल या परसो, Monday को press conference करके हम announce कर देंगे, कौन से date में हम लोग दिली अभ्यान जा रहे हैं, दिली अभ्यान में हमारा मकसद कि कि पूरा इंडिया को मालूम होना चाहिए, कि इंडिया में भी एक छोटा सा राज्य है, जिसका नाम तृपुरा है, और तृपुरा में हमारा बहुत problem है, और उस problem को solve, सिर्फ ऐसे जो violence हो रहा है तृपुरा में, जहां में हम अपने ही minority को attack कर रहे हैं, हम में और दूसरे देश में क्या फरक रहेगा, अगर हम अपने देश में अपने minorities को protect नहीं कर सके, तृपुरा का एक अलग culture रहा है, तृपुरा में महाराजा तृपुरा ने शूजा के लिए मस्जिद बनाया, आज भी, आज भी उजैनता पैलेस में, हफते में दो बार नमाज पढ़ा जा दोस बन कर रहना चाहिए, और धरम के नाम में किसी के संग आपको fight करने से कुछ नहीं मिलेगा, मुझे चिंता है कि बांगलादेश में जो हो रहा है, वो हमारे पूरे शेत्र के लिए खराब है, अगर शेक हसीना कमजूर हुई, और बांगलादेश में communal elements आ गए, तो आज के दिन एक करोड़ सत्तर लाख, एक करोड़ सत्तर लाख हिंदू minorities हैं बांगलादेश में, और अगर बांगलादेश में शेक हसीना नहीं रही, तो बांगलादेश में situation खराब हो सकता है, और अगर ये situation वहां में खराब हुआ, तो आप सब जानते कि अफगानेस्तान में स तो जो हमारे minorities हैं, वो कहां जाएंगे, पस्चि मंगाल में आएंगे या फिर North East में आएंगे, और अगर North East में आया, तो problem सबको होगा, हमारा यहां में संख्या कम है, हमारा यहां में पहले से tension है, और इसके बाद अगर बांगलादेश में situation खराब होगा, और हम लोग सब, बहुत लोग यहां में आने लगे, तो tension हम मतला लेना चाहिए, मौलवी को मार कर, यह गलत बात है, हम एक secular state है, और हमें दूसरे की गलती को देखकर उसको copy नहीं करना चाहिए, अगर कही में उन्होंने मंदिर तोड़ा है, तो हमारा जवाब किसी का मस्जिद तोड़ने का बात नहीं होता है, कहीं में अगर किसी का church जलाया गया, तो इसका यह मतलब नहीं कि हम यहां में किसी का retaliate करे, यह लोग जो कर रहे हैं बंगलादेश में problem, यह लोग fringe elements है, और आज हिंदुस्तान का अगर पूरे साउथी से इशिया में आप देखेंगे, अगर एक दोस्त है, जो permanently हमारा दोस रहा है, वो है शेक हसीना, और वो हमारे जो बंगलादेश के prime minister है, इस समय हमें उनके उपर विश्वास करना चाहिए, कि वो ये गुंडे लोगों को, जिसने पूजा का पंडाल को तोड़ा है, वो उनको arrest करेंगे, उनके खिलाफ कारवाई करेंगे, य ये जो हो रहा है बंगलादेश में, ये पूरा planning के साथ हो रहा है, एक conspiracy है, और इस समय हिंदुस्तान का अगर एक दोस्त है, तो वो शेक हसीना है, और उनको उपर हमें पूरा विश्वास करना चाहिए, और मेरा पूरा विश्वास है, कि वो हमारे minorities को protect भी करेंगे, और ज अजित को या church को या कहीं में भी लोगों को धमकार है, मैं उनको warning देना चाहता हूँ, अगर उन्होंने गलती किया है, तो इसका ये मतलब नहीं कि आप भी गलती करें, emotion सबका रहता है, लेकिन emotion का ये मतलब नहीं है, कि अगर किसी ने किसी के घर में हमला किया, या किसी के किसी को बहन को मारा, या भाय को मारा, तो हम भी ऐसी करकर उनके जैसे बन जाए, तो मैं बोनना चाहता हूँ कि ऐसे जो वाइलन्स हो रहा है तृप्रा में, जहां में हमारे हम अप भी वेरी कैफूल, if Bangladesh becomes unstable, there is 1.70.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000.000 and all these people who are minorities tomorrow, if Sheikh Hasina is not there, remember what has happened in Afghanistan, even in 20 days Taliban took over, if Sheikh Hasina is weakened, what may happen in Bangladesh will directly affect the Northeast and Bengal because lax and lax of people then, if they are insecure, will cross over to India and our population is small and we will get in further problems and further complication. That's why I am saying the time for us, for Thansa, for unity is very important. Believe me, we are fighting not for ourselves. Pradyot Manikya, अपने लिए fight अब नहीं कर रहा है. मेरा health भी नहीं है, मैं जानता नहीं हूँ मैं कितना साल जिन्दा रहूं, लेकिन मैं एक बार अपने टीप्रासा लोगों को कुछ Government of India से दिलवाना चाहता हूँ और वो मेरे लिए नहीं ह हमारे लोगों के लिए है. मैं सबको प्यार करता हूँ, I love all of you all, आपने मुझे इतना प्यार दिया है, सम्मान दिया है, मेरा health पहले से काफी अच्छा है, और मैं आपको बोलना चाहता हूँ, दिली तो हम लोग जाएंगे, अभ्यान तो करेंगे, और उसके बाद हम लोग बाबागरिया करे, सुब्राय करे, खुदाना खास्ता करे, हम लोग आने वाले दिन में जीतेंगे भी. 2030 में हमारा last fight होगा, और ये last fight में, ये मेरा fight नहीं होगा, ये हम सब का fight होगा. बेलाई नो हम भाई, धन्यवाद, थैंक यू, और कहाँ. लोग लडेंगे, और हम लोग contest भी करेंगे, हम किसी के खिलाफ नहीं है, हम भी development चाहते हैं, हम corruption के against हैं, और हम चाहते हैं कि हम भी पूरे state को दिखाए कि हम लोग भी साशन करना जाते हैं, तो इस बार मैं एक भी तीप्रा सा का vote को दूसरे party में जाने नहीं दोंगा, ये तीप्रा मौथा आपका party है, ये तीप्रा मौथा अगर हम fight करेंगे, तो हम जीतने के लिए fight करेंगे, और तीप्रा मौथा भी इस बार sub seat में नहीं, लेकिन जहां में हमारा लोग है, हम लोग उसमें contest करेंगे, और जो लोग हमें support करते हैं, बिंगॉलीज हो, मुसलिम्स हो, मनिपूरीज हो, हिंदुस्तानी workers हो, कोई भी हो जो तीप्रा को ठीक रास्ते में ले जाना चाहता है, मैं आपको appeal करता हूँ, कि आपने सब को chance दिया है, आपने सब को chance दिया है, और सब ने आपको धोका दिया है हमें भी एक पर chance दे के देखिए, शायद हम अलग हों, और अगर हम गलत है तो आपके पास और एक मौका आए का हमें हटाने के लिए, लेकिन अगर आपने उनी लोगों को चुना, जिसने party के नाम में दंगा किया है, जिसने party के नाम में लूटा है, तो आप अपना भवश् जिसने मौकाम लाहे बाठी मनेः क्यों के अपना प cookies स्बूड़ी कि लिए्न घर कोषे खीर, क्ड़ कोचाहिए। है के लिए नाम में अपना घर कर अग involved ? अगर खीरिम्ट पर आखिए, जा पूहला कोचार। निसने हैं ? इellow जग चैशी पहला कोचाहए।